नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, Economics की जो मोस्ट expected क्वेश्चन आंसर की सीरीज हम चला रहे हैं, उसका जो भाग दो है उसको यहाँ पे हम कंप्लीट करने वाले हैं। और पार्ट वन में हमने कुछ इंपॉर्टेंट Economics के प्रश्नों को सॉल्व किया था तथा पार्ट टू में हम कुछ और इम्पॉर्टेंट Economics के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। ये सभी जो प्रश्न होते हैं ये आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग प्रश्न आपके सामने प्रस्तुत किए जाते हैं। तो इस सीरीज़ को आप फॉलो करते रहिएगा Exam तक। पाँच नंबर के प्रश्न जो है आपके Economics के पीईटी की परीक्षा में पूछे जाएँगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, वर्तमान में राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या कितनी है आपसे पूछा जा रहा है। वर्तमान में प्रेजेंट टाइम में भारत में राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या कितनी है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो वर्तमान कंडीशन की अगर हम बात करें, वर्तमान समय की अगर हम बात करें तो भारत में टोटल बारह, कितने? तो टोटल बारह जो हैं आपके राष्ट्रीयकृत बैंक हैं और इसमें से एक आपका एस बी आई है, तो आप इसे याद देखिएगा एस बी आई प्लस ग्यारह, तो टोटल मिला के आपके कितने हो गए? तो बारह जो हैं वर्तमान में राष्ट्रीयकृत बैंक हैं, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। तथा एस बी आई जो है सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में जो एस बी आई है यह सबसे बड़ा व्यापारिक बैंक भी है भारत सरकार का, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। वर्तमान में एस बी आई के चेयरमैन कौन है? तो वर्तमान में एस बी आई के चेयरमैन है दिनेश कुमार खारा, तो इनका नाम भी इंपॉर्टेंट है, दिनेश कुमार खारा जो हैं ये वर्तमान में एस बी आई के क्या हैं? तो चेयरमैन हैं, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। तथा एस बी आई जो है वर्तमान में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक बैंक भी है, तो आप याद रखिएगा एस बी आई को मिलाकर टोटल जो है बारह राष्ट्रीयकृत बैंक हैं हमारे देश में वर्तमान में, तो आप इसे याद रख सकते हैं। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे जो सी वाला है बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, जीएसटी दिवस कब मनाया जाता है? जीएसटी से भी प्रश्न आपके Exam में पूछे जाएँगे। तो जीएसटी दिवस कब मनाया जाता है आपसे पूछा जा रहा है। <clears throat> तो जीएसटी दिवस कब मनाया जाता है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो जीएसटी दिवस जो है यह एक जुलाई को मनाया जाता है, तो आप इसे याद रखिएगा कब? तो एक जुलाई को। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन जो आपका बी है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, एक जुलाई। भारत में जीएसटी को लागू कब किया गया था ऑफिशियल रूप से?
ये प्रश्न आपसे Exam में पूछा जा सकता है कि जो जीएसटी है इसको भारत में ऑफिशियल रूप से कब लागू किया गया था। काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? एक जुलाई 2017 से। कब? तो एक जुलाई 2017 से जो है इसको ऑफिशियल रूप से लागू किया गया था जीएसटी को। जब जीएसटी को ऑफिशियल रूप से लागू किया गया था तो उस समय हमारे वित्त मंत्री कौन थे? तो उस समय हमारे वित्त मंत्री थे अरुण जेटली जी। तो इसे भी आप याद रखिएगा, अरुण जेटली जो है उस समय हमारे वित्त मंत्री थे जब इसको ऑफिशियल रूप से लॉन्च किया गया था, प्रभाव में लाया गया था जीएसटी को। तो आप इसे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न ये आपके Exam के लिए हो सकता है। तथा जीएसटी जो है किस प्रकार का कर है, यह भी आपसे पूछा जा सकता है कि जो जीएसटी है गुड्स एंड सर्विस टैक्स है, जो वस्तु एवं सेवा कर है, यह किस प्रकार का टैक्स है? तो यह एक इनडायरेक्ट टैक्स है। आप याद देखिएगा यह किस प्रकार का टैक्स है, तो यह एक इनडायरेक्ट यानी कि अप्रत्यक्ष टैक्स है, यह भी आपसे पूछा जा सकता है। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, एक जुलाई 2017 को यह प्रभाव में आया था तथा उस समय हमारे वित्त मंत्री थे अरुण जेटली जी। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, अब इनका निधन हो चुका है अरुण जेटली जी का। इसके अलावा कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम है जो जीएसटी से रिलेटेड है? तो एक सौ एकवां, एक सौ एकवां जो संविधान संशोधन अधिनियम है यह जीएसटी से रिलेटेड है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए जीएसटी से रिलेटेड। कुछ चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं, बाकी की चीज़ों को हम आने वाले जो सीरीज होगी एमसीक्यूज वाले उसमें हम धीरे-धीरे सॉल्व करते रहेंगे। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, तो जीएसटी दिवस जो है एक जुलाई को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, और निम्नलिखित में से किस समिति ने 2016 में बैंकों को केवाईसी नो योर कस्टमर लाने का सुझाव दिया था? और वर्तमान समय में जो केवाईसी का कॉन्सेप्ट बैंकों में चल रहा है, केवाईसी फॉर्म भरे जाने का, उसको लाने का सुझाव किसके द्वारा दिया गया था, यही चीज़ आपसे पूछी जा रही है। तो नचिकेत मोर समिति, आप याद देखिएगा, नचिकेत मोर समिति ने जो है 2016 में बैंकों को केवाईसी यानी कि नो योर कस्टमर लाने का सुझाव दिया था। तो आप इसे याद देखिएगा, बैंकिंग सुधार से भी प्रश्न आपके Exam में पूछे जाएंगे। आपके सिलेबस में क्लियरली मेंशन है कि बैंकिंग सुधार के बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए, तो बैंकिंग सुधार का यह प्रश्न आपके सामने है। तो नचिकेत मोर समिति से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पे लिखे गए हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। नचिकेत मोर कमेटी वर्ष 2016 में आई थी। नचिकेत मोर समिति के द्वारा क्या-क्या सुझाव दिए गए थे, तो यहाँ पे लिखे गए हैं। प्रत्येक वयस्क का एक खाता हो, देश के हर जगह 15 मिनट की दूरी पर बैंकिंग सेवाएं उपलब्ध हो, यानी कि देश में हर जगह 15 मिनट की दूरी पर बैंकिंग सेवाएं उपलब्ध हो, यह जो सुझाव है दिया गया था नचिकेत मोर समिति के द्वारा।
प्राथमिकता क्षेत्र को मिलने वाला जो ऋण है 40 परसेंट से बढ़ाकर 50 परसेंट कर दिया जाए। इसके बाद नो योर कस्टमर लाने का जो सुझाव है, केवाईसी लाने का जो सुझाव है, नचिकेत मोर समिति ने ही दिया था, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। तथा अलग-अलग क्षेत्रों के लिए अलग-अलग बैंक हो, यह भी सुझाव नचिकेत मोर समिति के द्वारा ही दिया गया था, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट यह समिति है। अगला प्रश्न है, इंद्रधनुष योजना कब प्रस्तुत की गई थी? यह बैंकिंग से रिलेटेड इंद्रधनुष योजना है, तो यह कब प्रस्तुत की गई थी आपसे पूछा जा रहा है। तो इंद्रधनुष योजना प्रस्तुत की गई थी 2015 में, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। 2015 में इंद्रधनुष योजना को प्रस्तुत किया गया था। इसका उद्देश्य क्या था? तो उस समय बैंकों में जो एनपीए की तादाद बढ़ रही थी, तो बैंकों के बढ़ते हुए एनपीए तथा घटते हुए पूंजी पर्याप्तता अनुपात की समस्या का समाधान करने के लिए इस जो है इंद्रधनुष योजना को प्रस्तुत किया गया था अगस्त 2015 में। तो यह भी आपकी बैंकिंग सुधार से रिलेटेड योजना है, तो आप इसे याद रखिएगा, 2015 में इसको प्रस्तुत किया गया था। अगला प्रश्न है, वैश्वीकरण यानी कि ग्लोबलाइजेशन क्या है? इंपॉर्टेंट है। तो ग्लोबलाइजेशन का मतलब क्या होता है, वैश्वीकरण का मतलब क्या होता है? तो घरेलू अर्थव्यवस्था का वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ एकीकरण करना ही कहलाता है वैश्वीकरण यानी कि ग्लोबलाइजेशन। यानी कि ऑप्शन आपका जो सी वाला यहाँ पे दिया गया है हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा, आप इसे याद कर लीजिएगा। घरेलू अर्थव्यवस्था का वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ एकीकरण करना ही वैश्विक करण यानी कि ग्लोबलाइजेशन करना है, यानी कि अपनी अर्थव्यवस्था को खोल देना, बाहरी कंपनियों के साथ जो है मेल जोल बढ़ाना, इसी को हम बोलते हैं ग्लोबलाइजेशन। तो आप इसे याद रखिएगा। एलपीजी रिफॉर्म के बारे में मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, अगर आपने एलपीजी रिफॉर्म्स को नहीं पढ़ा है तो हमारा जो डिटेल्ड वीडियो Economy का जो मैंने टॉपिक वाइज बनाया है, प्लेलिस्ट में जाके आप उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधारों को देख सकते हैं। उसमें एलपीजी यानी कि उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण के बारे में पूरे डिटेल में बताया गया है। तो उस, उस वीडियो को अगर आप देख लेते हैं तो ये जो टॉपिक आपके एलपीजी वाला पूरी तरह से क्लियर आपका हो जाएगा। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा एक बार अर्थव्यवस्था के प्लेलिस्ट को आप फॉलो कर लीजिएगा। क्लोज्ड Economy यानी कि बंद अर्थव्यवस्था से क्या मतलब होता है आपसे पूछा जा रहा है। तो क्लोज्ड Economy में क्या होता है, बंद अर्थव्यवस्था में क्या होता है, इसमें न तो निर्यात होता है न ही आयात होता है। तो दोनों ही यानी कि एक्सपोर्ट और इंपोर्ट जो है दोनों ही बैन होते हैं। तो आप इसे याद रखिएगा, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही है।
अगला प्रश्न है, उदारीकरण, निजीकरण तथा वैश्वीकरण यानी कि एलपीजी, यानी कि उन्नीस सौ इक्यानवे की जो आर्थिक नीति थी जिसको हम एलपीजी रिफॉर्म्स के नाम से भी जानते हैं, इस इस नई आर्थिक नीति को किसके समय काल में प्रस्तुत किया गया था? तो एलपीजी रिफॉर्म को किसके समय काल में प्रस्तुत किया गया था? तो उस समय सरकार थी किसकी? पीवी नरसिम्हा राव की, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है, पीवी नरसिम्हा राव की सरकार थी। और उस समय वित्त मंत्री थे कौन, फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे? तो डॉक्टर मनमोहन सिंह। तो डॉक्टर मनमोहन सिंह के द्वारा ही इस नई आर्थिक नीति को प्रस्तुत किया गया था। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। और भारत ने विश्व व्यापार संगठन की सदस्यता कब ग्रहण की? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डब्ल्यूटीओ यानी कि विश्व व्यापार संगठन संगठन की सदस्यता भारत ने कब ग्रहण की थी? तो एलपीजी रिफॉर्म्स के बाद ही भारत ने विश्व व्यापार संगठन की सदस्य सदस्यता को ग्रहण किया था। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को। तो आप इसे याद रखिएगा, और एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को जो है भारत ने विश्व व्यापार संगठन की सदस्यता को ग्रहण किया था। तो ऑप्शन आपका जो ए वाला यहाँ पे दिया गया है हंड्रेड परसेंट सही जवाब हो जाएगा। ये सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं जो आपके सामने प्रस्तुत किए जा रहे हैं पीईटी दो हज़ार बाईस की परीक्षा के लिए। अगला प्रश्न है, किसी अर्थव्यवस्था में क्षेत्रों को सार्वजनिक और निजी में किस आधार पर वर्गीकृत किया जाता है? यानी कि मान लीजिए कोई अर्थव्यवस्था है तो अर्थव्यवस्था के क्षेत्रों को पब्लिक और निजी यानी कि सार्वजनिक और निजी में किस आधार पर वर्गीकृत किया जाता है? तो उद्यमों के स्वरूप के आधार पर। आप याद देखिएगा, उद्यमों के स्वरूप के आधार पर जो है किसी अर्थव्यवस्था में क्षेत्रों को सार्वजनिक या निजी में जो है वर्गीकृत किया जाता है। तो आप इसे याद देखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, उद्यमों के स्वरूप के आधार पर। यहाँ पे उद्यमों का स्वामित्व स्वामित्व होना चाहिए था, यहाँ पे स्वरूप नहीं होगा, स्वामित्व होगा, जो मैंने करेक्ट कर दिया आप। तो किसी अर्थव्यवस्था में जो क्षेत्र होते हैं, जो एरिया होते हैं, उनको सार्वजनिक या निजी में उद्योगों के स्वामित्व के आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, उद्योगों के स्वामित्व के आधार पर। भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत किसे कहा जाता है? भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का जो अग्रदूत है यह हम किसे मानते हैं? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है इसके बारे में। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? डॉक्टर मनमोहन सिंह। तो आप इसे याद देखिएगा, डॉक्टर मनमोहन सिंह को भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत कहा जाता है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? <clears throat> राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा भैया? तो यहाँ पे मनमोहन सिंह यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आप इसे याद देखिएगा, इन्हीं के द्वारा जो है जो न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी थी, जो नई आर्थिक नीति थी, जो एलपीजी रिफॉर्म से वे प्रस्तुत किए गए थे डॉक्टर मनमोहन सिंह जी के द्वारा ही। अगला प्रश्न है, आरबीआई का हेडक्वार्टर, आरबीआई का मुख्यालय आपसे पूछा जा रहा है कहाँ पर है? तो आरबीआई का मुख्यालय कहाँ पर आपको मिलेगा? तो आरबीआई जो है, हमारा जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, इसका मुख्यालय आपको मिलेगा मुंबई में, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। आरबीआई का मुख्यालय कहाँ पर है? तो आरबीआई का जो मुख्यालय है यह आपको मिलेगा मुंबई में। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। तथा आरबीआई का नेशनलाइजेशन कब किया था, राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो एसबीआई की तो आरबीआई की तो स्थापना 1935 में हो चुकी थी, एक अप्रैल एक अप्रैल एक अप्रैल 1935 को जो है आरबीआई का जो एक्ट था 1934 वाला, तो आरबीआई एक्ट 1934 के तहत जो है 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हो चुकी थी, परंतु इसका राष्ट्रीयकरण किया गया 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। तो ये चीज़ आप याद देखिएगा, आरबीआई का जो राष्ट्रीयकरण था यह 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। अगर स्थापना पूछ ले तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, 1 अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना की गई थी आरबीआई एक्ट 1934 के तहत। परंतु आरबीआई का आपसे पूछ ले कि नेशनलाइजेशन कब किया गया था, राष्ट्रीयकरण कब किया गया था, तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, आरबीआई का जो राष्ट्रीयकरण था यह किया गया था 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। और अगला प्रश्न आपके क्या बता सकते हैं कि वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन है, reserve bank reserve bank of India के गवर्नर वर्तमान में कौन है, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना आपसे पूछी जा रही है कि कब की गई थी, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब की गई थी। काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका जवाब आपको देना है कि जो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया था, जो आगे चलकर एसबीआई बनता है, इसकी स्थापना कब की गई थी। तो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब की गई थी, तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, 1921 में। ऑप्शन जो आपका यहाँ पे बी वाला दिया गया है ना, 1921 में जो है इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो आपका बी है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, 1921 में। तथा आगे चलकर एक समिति बनाई जाती है, गोरेवाला समिति। आप याद देखिएगा, आगे चलकर एक समिति बनाई जाती है, गोरेवाला समिति। तो गोरेवाला समिति के सिफारिश पर ही 1 जुलाई 1955 को, एक जुलाई 1955 को जो है इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण करके स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आर्थिक नियोजन के युग के आरंभ में भारत की सकल राष्ट्रीय आय में कृषि का हिस्सा निरंतर कम होता रहा है, निरंतर बढ़ा है, पहले बढ़कर फिर कम हुआ है, या पहले कम फिर बढ़ा है, क्या हुआ है परिवर्तन कृषि में आपसे पूछा जा रहा है। तो आर्थिक नियोजन के युग के आरंभ से भारत की सकल राष्ट्रीय आय में कृषि का जो हिस्सा है दिन प्रतिदिन कम होता रहा है। तो आप इसे याद देखिएगा, दिन प्रतिदिन जो है कृषि का जो हिस्सा है वह कम होता रहा है। तो ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में भूमि सुधार का हिस्सा नहीं है? लैंड रिफॉर्म का इसमें से पार्ट कौन सा नहीं है, हिस्सा कौन सा नहीं है? तो जमींदारी प्रथा का उन्मूलन लैंड रिफॉर्म का एक पार्ट है, हिस्सा है। भूमि जोतों की अधिकतम सीमा का निर्धारण यह भूमि सुधार का हिस्सा है। काश्तकारी सुधार इसका हिस्सा, लेकिन बहुफसली योजना जो है इसका एक पार्ट नहीं है, हिस्सा नहीं है। तो ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, और निम्नलिखित में से कौन सी समिति बैंकिंग सुधार से रिलेटेड है? आपको बताना है कि इसमें से कौन सी जो समिति है और जो बैंकिंग सुधार से रिलेटेड है, जुड़ी हुई है। फटाक से इसका जवाब देने की आप कोशिश कीजिए। बैंकिंग सुधार से इसमें कौन सी समिति जुड़ी हुई है? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? नरसिम्हन समिति। जो नरसिम्हन समिति है और यह जो है आपकी बैंकिंग रिफॉर्म से जुड़ी हुई है, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, डायरेक्टली इससे प्रश्न आपके Exam में पूछा जा सकता है। तो नरसिम्हन समिति आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। और भारत में मौद्रिक नीति किसके द्वारा बनाई और लागू की जाती है? भारत में जो मौद्रिक नीति है इसको बनाता कौन है और लागू कौन करता है, आपसे पूछा जा रहा है। तो भारत में जो मौद्रिक नीति है और यह बनाई और लागू की जाती है आरबीआई के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, डायरेक्टली आपसे Exam में प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो हमारी मॉनेटरी पॉलिसी है, जो हमारी मौद्रिक नीति है, इसको बनाता कौन है और लागू कौन करता है, तो आरबीआई करता है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अगला प्रश्न आपके सामने है, पंचवर्षीय योजना को अनुमोदित करने वाली सर्वोच्च संस्था कौन सी है? काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आशा करता हूँ मैं कि एक से दो प्रश्न जो है आपके पंचवर्षीय योजनाओं से पूछे जाएंगे आपके Exam में। तो जितना ज़्यादा फोकस होगा वो फोकस आप पंचवर्षीय योजनाओं पर कीजिएगा, अच्छे से पंचवर्षीय योजनाओं को आप पढ़ लीजिएगा। तो पंचवर्षीय योजनाओं को अनुमोदित करने वाली सर्वोच्च संस्था कौन सी है? तो राष्ट्रीय विकास परिषद। आप याद रखिएगा, राष्ट्रीय विकास परिषद जो है यह सर्वोच्च संस्था मानी जाती थी पंचवर्षीय योजनाओं को अनुमोदित करने वाले। लेकिन वर्तमान में पंचवर्षीय योजना कार्यरत नहीं है, फिर भी इसको आपको पढ़ना है। जो चीज़ें पहले हो चुकी हैं पंचवर्षीय योजनाओं से रिलेटेड, उनको आपको पढ़ना ही पढ़ना है, क्योंकि आपके सिलेबस में यह टॉपिक दिया गया है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे सी बिल्कुल सही हो जाएगा। पंचवर्षीय योजना को अनुमोदित करने वाली सर्वोच्च संस्था है राष्ट्रीय विकास परिषद। तो आप इसे याद रखिएगा। पंचवर्षीय योजना की स्थापना को मैंने बहुत पहले ही पढ़ा दिया है, आप याद रखिएगा। इसके बाद आर्थिक नियोजन विषय किसका है? जो आर्थिक नियोजन है यह किसका विषय है, आपसे पूछा जा रहा है। यह जो प्रश्न आपका है, यह प्रश्न पूछा गया है बीपीएससी 2005 की परीक्षा में कि जो आर्थिक नियोजन है यह किसका पार्ट है, किसका विषय है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? समवर्ती सूची का, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। आर्थिक नियोजन जो है यह समवर्ती सूची का विषय है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना का प्रारूप किसने तैयार किया था? जो सेकेंड फाइव ईयर प्लान था इसका प्रारूप किसने तैयार किया था? इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है इसके बारे में, तो फटाक से इसका जवाब देने की आप कोशिश कीजिए। तो जो आपका सेकेंड फाइव ईयर प्लान था, आइए इसके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले इसका टाइम पीरियड आप जान लीजिए। तो सेकेंड फाइव ईयर प्लान का टाइम पीरियड था उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ, उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ जो था यह सेकेंड फाइव ईयर प्लान का जो है ड्यूरेशन था। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। इसके बाद यह जो सेकेंड फाइव ईयर प्लान था यह पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित था, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। तो आप इसे याद देखिएगा, पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित था आपका सेकेंड फाइव ईयर प्लान। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दूसरी पंचवर्षीय योजना ने किसको प्राथमिकता दी थी? सेकेंड फाइव ईयर प्लान में किसको प्राथमिकता दी गई थी? तो आप याद देखिएगा, भारी उद्योगों को, यानी कि हैवी इंडस्ट्रीज को जो है प्राथमिकता दी गई थी सेकेंड फाइव ईयर प्लान में। तो सेकेंड फाइव ईयर प्लान के अंतर्गत ही दुर्गापुर, भिलाई, राउरकेला इस्पात कारखानों की स्थापना भी की गई थी। ये चीज़ आप याद देखिएगा, जो हमारे इस्पात कारखाने थे और दुर्गापुर हो गए, भिलाई हो गए और राउरकेला इस्पात कारखाने, इनकी जो स्थापना थी यह सेकेंड फाइव ईयर प्लान के तहत ही की गई थी। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो सेकेंड फाइव ईयर प्लान में प्लान में जो है भारी उद्योगों को प्राथमिकता दी गई थी। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, भारत में सेवा कर किस वर्ष में प्रारंभ किया गया था? भारत में जो सेवा कर है यह किस वर्ष में प्रारंभ किया गया था? काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है।
तो भारत में सेवा कर जो है कब लागू किया गया था? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे के दौरान जो है और सेवा कर प्रारंभ किया गया था। तो ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे के दौरान। अनवरत योजना रोलिंग प्लान किस अवधि के लिए बनाए, बनाया गया था? आपसे पूछा जा रहा है कि जो अनवरत प्लान था, जो रोलिंग प्लान की अवधारणा थी, यह किस टाइम पीरियड के लिए बनाई गई थी? तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? रोलिंग प्लान जो है किस अवधि के लिए बनाया गया था? तो रोलिंग प्लान जो है यह पाँच वर्षों के लिए बनाया गया था, 1978 से जो है तिरासी तक, परंतु यह ज़्यादा नहीं चलता है, 1980 तक ये चल पाता है। तो आपको पता होगा और जो है आपका इससे पहले कांग्रेस की सरकार चली आ रही थी। 1978 में चुनाव होते हैं, चुनाव में कांग्रेस पार्टी हार जाती है और जनता पार्टी की सरकार बनती है। तो जनता पार्टी की सरकार बनती है, जब बनती है तो उस समय आपका चल रहा था फाइव ईयर प्लान। जब जनता पार्टी की सरकार बनती है तो उस समय फाइव ईयर प्लान चल रहा था। फाइव ईयर प्लान की जो है डेट थी उन्नीस सौ चौहत्तर से लेके 1979 तक। परंतु मैंने आपको बताया कि उन्नीस सौ अठहत्तर में चुनाव होते हैं और 1978 में चुनाव हार जाती है कांग्रेस पार्टी। तो कांग्रेस पार्टी के द्वारा ही फाइव ईयर प्लान चलाया जा रहा था। तो इस फाइव ईयर प्लान को जो पांचवा फाइव ईयर प्लान था, यानी कि जो पाँचवें नंबर का पंचवर्षीय योजना, जो, जो पांचवीं पंचवर्षीय योजना थी, उसको एक वर्ष पहले नई जो सरकार बनती है जनता पार्टी की, वह समाप्त कर देती है। तो पांचवी जो पंचवर्षीय योजना थी वह तो चलने वाली थी 1974 से लेके 1979 तक, परंतु एक वर्ष पहले इसको समाप्त कर दिया जाता है। तो जो पांचवी पंचवर्षीय योजना थी अब यह चलती है 1974 से लेके 1978 तक। तो इसके बाद जो जनता पार्टी की सरकार आती है, इसके द्वारा पांचवी पंचवर्षीय योजना को समाप्त करके अनवरत प्लान को लागू किया जाता है। अनवरत योजना को लॉगिंग किया, मतलब लागू किया है, तो इसको हम रोलिंग प्लान कहते हैं। तो रोलिंग प्लान को तो चलाना चाहती थी जनता पार्टी की सरकार 1978 से लेके उन्नीस सौ तिरासी तक, परंतु बीच में पुनः चुनाव होते हैं, कुछ इंटरनल डिस्टर्बेंस हो जाती है पार्टियों में, दोबारा से चुनाव होते हैं। तो दोबारा से चुनाव जब होते हैं तो कांग्रेस पार्टी फिर से सत्ता में आ जाती है और जनता पार्टी दोबारा से हार जाती है। तो जनता पार्टी के द्वारा जो शुरू किया गया था रोलिंग प्लान, जो चलने वाला था 1978 से तिरासी तक, जब 1980 में पुनः कांग्रेस की पार्टी सरकार में आती है तो 1980 में जो है इसको दोबारा से समाप्त कर दिया जाता है रोलिंग प्लान को। तो 1980 तक ही यह चलता है। तो एक चीज़ आप याद देखिएगा, रोलिंग प्लान कब से कब तक चल पाता है, तो 1978 से लेकर 1980 तक ही रोलिंग प्लान चल पाता है। परंतु यह चलने बनाया किस अवधि के लिए गया था, तो 1978 से लेकर उन्नीस सौ तिरासी तक के लिए बनाया गया था रोलिंग प्लान, परंतु इसको तीन वर्ष पहले ही समाप्त कर दिया जाता है कांग्रेस पार्टी की सरकार के द्वारा, क्योंकि कांग्रेस पार्टी दोबारा चुनाव जीत जाती है और सत्ता में आती है और उसके द्वारा दोबारा से पंचवर्षीय योजनाओं को शुरू कर दिया जाता है। तो इसको रोलिंग प्लान को समाप्त करके जो कांग्रेस पार्टी थी उसके द्वारा छठी पंचवर्षीय योजना को लागू किया जाता है। और छठी पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या रहती है? छठी पंचवर्षीय योजना की अवधि रहती है 1980 से लेकर 1985 तक। तो ये कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो प्रश्न पे आते हैं हम। प्रश्न हमारा का आंसर क्या हो जाएगा? रोलिंग प्लान बनाया गया था आपका 1978 से तिरासी तक की अवधि के लिए, परंतु यह दो वर्ष ही चल पाता है, 1978 से लेके 1980 तक ही आपका रोलिंग प्लान चल पाता है। ऐसा क्यों हुआ मैंने आपको बता दिया है। तथा जो अनवरत योजना थी, जो रोलिंग प्लान था, इसको हम द्वितीय योजना अवकाश कहते हैं। आप याद, याद रखिएगा, इसको जो है द्वितीय योजना अवकाश भी कहा जाता है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, इंपॉर्टेंट है। प्रथम योजना अवकाश किसको कहा जाता है? तो आपको पता होगा तीसरी पंचवर्षीय योजना के बाद जो है कुछ समय के लिए जो है वार्षिक योजनाएँ क्रियान्वित की जाती हैं। इसका मेन कारण क्या था? क्योंकि तृतीय पंचवर्षीय योजना के दौरान इंडिया के सामने बहुत सारे संकट आ गए थे, जैसे भारत पाकिस्तान युद्ध हुआ था तीसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान, इसके बाद भारत चीन युद्ध हुआ था, इसके बाद भारत में विकराल सूखा पड़ गया था, जिस कारण से तीसरी पंचवर्षीय योजना अपने लक्ष्य को पाने में असफल रहती है। तो उन्नीस से लेके उन्नीस सौ उनहत्तर तक, उन्नीस सौ से लेके उन्नीस सौ उनहत्तर तक जो है पांच वर्षीय योजनाओं के स्थान पर कांग्रेस पार्टी के द्वारा जो है वार्षिक योजनाओं को शुरू किया जाता है। तो इसको जो है हम पहला योजना अवकाश कहते हैं। तो पहला योजना अवकाश कब से कब तक रहता है? उन्नीस से लेके उन्नीस सौ उनहत्तर तक रहता है। इसका कारण मैंने आपको बता दिया है। इसको हम पहला योजना अवकाश कहते हैं। और दूसरा योजना अवकाश रहता है 1978 से लेकर 1980 तक, जिसको हम रोलिंग प्लान के नाम से भी जानते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। जब आप अच्छे से पढ़ेंगे फाइव ईयर प्लान को तो ये सारी चीज़ें आपकी कंठस्थ हो जाएंगी। तो जो मैंने इकोनॉमिक्स का वीडियो आपके सामने बनाकर प्रस्तुत किया हुआ है, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, उसको आप देख लेंगे तो आपको ये सारी चीज़ें और ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी। प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं हम। प्रश्न हमारा क्या कह रहा है? प्रधानमंत्री जनधन योजना की शुरुआत किस वर्ष में की गई थी? काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रधानमंत्री जनधन योजना की शुरुआत किस वर्ष में की गई थी? तो आप याद रखिएगा 2014 में। 2014 में प्रधानमंत्री जनधन योजना की शुरुआत की गई थी। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आज का लास्ट प्रश्न आपके सामने है, डिसइन्वेस्टमेंट, सार्वजनिक क्षेत्र में विनिवेश का मतलब क्या होता है? विनिवेश का मतलब यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि जो और सार्वजनिक सार्वजनिक क्षेत्र होता है उसमें विनिवेश का मतलब क्या होता है। तो विनिवेश का मतलब सिंपल सा होता है कि जिस भी सरकारी कंपनी में सरकार की जो हिस्सेदारी है उसको कम करना, सरकार की अंशधारिता को कम करना। तो डिसइन्वेस्टमेंट का मतलब यही होता है। विनिवेश का मतलब क्या होता है कि जो सार्वजनिक उद्यम है, जो सरकार के उद्यम है, इंडस्ट्री है, उनमें सरकार की अंशधारिता को कम करने को ही हम डिसइन्वेस्टमेंट कहते हैं। तो आप इसे याद रखिएगा। मान लीजिए सरकार की हिस्सेदारी सौ प्रतिशत है तो इसमें से कुछ प्रतिशत भाग जो है प्राइवेट कंपनियों को बेच दी, बेच बेच दिया जाता है, दे दिया जाता है, जैसे चार परसेंट, दो परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, इतने कुछ हिस्से जो है जो प्राइवेट सेक्टर को दे दे दिया जाता है और प्राइवेट सेक्टर के साथ जो धन प्राप्त होता है उससे जो उस कंपनी के विकास में उस धन को सरकार लगाती है। तो इसी को हम डिसइन्वेस्टमेंट के नाम से जानते हैं, विनिवेश के नाम से जानते हैं, यानी कि सरकारी उद्यमों में जो सरकार का हिस्सा है उसको कुछ कम कर देना, यानी कि सरकार की अंशधारिता में कमी लाना ही जो है डिसइन्वेस्टमेंट कहलाता है। तो आप इसे याद रखिएगा इसको, यानी कि सार्वजनिक क्षेत्र में विनिवेश डिसइन्वेस्टमेंट को हम कहते हैं निजीकरण, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आप इसे याद रखिएगा, ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डायरेक्टली आपसे यह पूछा जा सकता है। तो सार्वजनिक क्षेत्र में विनिवेश को हम कहते हैं निजीकरण। इसमें होता क्या है, मैं एक बार फिर से आपको बता दे रहा हूँ। जैसे कोई सरकारी उद्यम है तो सरकारी उद्यमों में सरकार की अंशधारिता में कमी लाना ही क्या कहलाता है, विनिवेश कहलाता है, डिसइन्वेस्टमेंट कहलाता है। तो आप इसे याद रखिएगा। तो ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इस तरह से कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को आज हमने फिर से कवर कर लिया है
Economics के। I hope यह वीडियो आपको पसंद आएगा, आपके आने वाले Exam के लिए फ़ायदेमंद होगा। तो इसी उम्मीद के साथ इस वीडियो को यहीं पर रोकते हैं। तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.